एक सकते हैं कि React Native Free UPI Gateway Integration कैसे करें, ठीक है, React Native Application के अंदर में आप एक Free में से UPI Gateway को कैसे आप Integrate कर पाएंगे, वो सारा प्रोसेस इस वीडियो में बताने वाला हूँ, बहुत ही अभी payment gateway का कैसकते हैं कि मतलब रस्त चल रहा है, जो कि बहुत ही मतलब कैसकते हैं कि payment gateway का problem हो रहा हूँ, जो कि आप Free में इसको यूज कर सकते हैं और अपने payment को collect कर सकते हैं, ठीक है, तो चलिए, मैं ज्यादा लेट ना करते हुए, मैं आपको सीधा एक, मतलब कैसकते हैं, stage पे लेचलता हूँ, जिसमें से जो चीज हमें बताना देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने एक react native का complete e-commerce का app development किया हूँ, जो की सारा features इसके अंदर में मिलेंगे, अगर ये code भी आपको चाहिए, तो आप इसको इस code को भी buy कर सकते हैं, मैं आपको इस code पर चीज जो इस वीडियो में हम दिखाने वाले हैं, वो payment gateway से related दिखाने वाले हैं, और वीडियो अच्छा लगे तो like, share, subscribe चैनल को जरू कर देंगा, क्योंकि इसी तरह का वीडियो अक्सर हम अपना चैनल में हम लाते रहते ने डालते रहते, ठीक है, तो चलिए मैं start करता हूं, तो सबसे पहले मैं यहां पे आप लोगो को थोड़ा सा डेमो दिखा देता हूं, कि जैसे कि मैं plus icon पे click करूंगा तो यहां पे इस तरह का दिखेगा, और यहां पे बहुती सांदार smoothly slide भी लगा हुआ है, जो कि इसको भी कैसे लगाया जाता है, वो भी आप इस code के अ alert भी किया गया कि हमारा जो है product add हो चुका है, ठीक है, अब यहां पे मैं चलता हूं, देख सकता हूं, देखो इसके अंदर में कि कितने सारे products add होए हैं, लेकिन मैं इतनी सारे products को add नहीं रखना चाता हूं, ठीक है, तो मैं delete कर देना, और मैं एक और delete कर देता हूं, कितना product बज़ गया मेरा दो product, और मैं minus plus भी कर सकता हूं, देख सकते हैं कि मेरा increment, decrement भी हो रहा है, और यहां पे decrement भी करता हूं, तो उस तरह से price भी सारा कुछ calculation हो रहा है, automatically, तो सारा इस code के अंदर में है, buy कर सकते हैं, वीडियो के description में WhatsApp का number दे दूँगा, वहां से हमें contact करें, मैं आपको जो है, code को provide कर दूँगा, ठीक है, अब यहां पे मैं चलता हूं, check out पे, ठीक है, check out पे कर देने के बाद में यहां पर देख सकते हैं कि इस तरह का payment gateway आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है, तो यहां पे जो है, यह payment gateway को कैसे हमने implement किया है, इस react native application के अंदर में, वो चीज में आप लोगों दिखा, सबसे पहले मैं यहां पर आप दिखा दूँँ कि यहां पर देख सकते हैं कि यह मेरा चल रहा है, आप यहां पर मैं करता हूँ, इसको पे करने के लिए क्या करेंगे, कि हम करता हूँ, और मैं चला जाता हूँ, simple, phone pay के अंदर में, ठीक ह उसके बाद में यहां पर मैं proceed to pay करता हूँ, फिर से मैं pay कर देता हूँ, एक रूपे जो भी हो, अपना हम यहां पर pay कर देने के बाद में, मेरा response क्या आएगा इसके साथ में, ठीक है, तो यहां पर देख सकते हैं, मेरा response हो गया, और यहां पर में वेबसाइट के अंदर मे यह कर करते हैं अब यहां पे मैंने और में में तरीका हमारा यह हुआ जा को कि दूसरा डेमो हमारा यह हो सकता है कि यहां पे फिर से हम चलेंगे और प्लस पे और प्लस पे जाने के अंदर में फिर हम यहां पे चले जाएंगे पेमेंट पेज पेज पर चेक आउट और यहां पर आपको एक और मिलेगा ऑप्सन एप पे ठीक है एप पे मैं एक वीडियो पहले भी बनाया था इसका जो की बहुत ही अच्छा रिस् के अच्छिंगे प्लस पे यहां से भी पे कर सकते हैं जो की आउ-डर आपका कम्प्लीट हो जाएगा सब्सक्राइब करेंदे हाँ और और यहां पर प्हली प्रप्रॉब्लम क्या था जो की इसका कोई ipresh आग्स हमें नहीं मिल रहा था जो कि यह support कर रहा था ठीक है लेकिन अभी मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि यह ID अगर आप यहां पर कोई bank का अगर ID आप यूज़ करते हैं जैसे कि मतलब merchant ID को आप यूज़ करते हैं तो यह work करेगा और मतलब इसमें इसे payment accept कर सकते हैं जैसे कि यह एप है ठीक है यह free charge का हर कोई जानता है यह भी पेटीम के तरह phone पे के तरह यह भी है जो कि इससे आप एक business का आप यहाँ पे जैन देख सकते हैं जैसे intent flow means यह जो मैंने आप लोगों को दिखाया ना कि app से कैसे payment कर सकते हैं वह चीज को आप यह direct app से भी payment accept कर सकते हैं और अगर यह भी ना आपका हो तो उस case में आप scan and pay वाला section को यूज कर सकते हैं जो कि आराम से आपका payment accept हो जाएगा बसरते इसमें से आपको simple क्या करना पड़ेगा कि यहाँ पे जो है एक चीज में यह जो scan and pay वाला जो है ना वो मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को checkout मे जाने के बाद this can and pay नीची है मेरा ठीक है मैं उसके क्लिक करता हूँ उसके बाद में हमारा scan pay वाला प्रोसेस जो मेरा चलो हुज देगा थीक है तो यहां पर मेरा delay कर रहा है क्यों फिर से मैं एक बार scan and pay क्लिक करता हूँ क्लिक तो यह हमारा जो है scan pay वाला मैंने अबी process दि है हमारा देख सकते हैं कि यहां पर मैंने वेब व्यू का यूज किया हो ठीक है वेब व्यू का इसके अंदर में आपको यूज करना है तो वेब व्यू आप कैसे यूज करेंगे आप यहां पर देख सकते हैं कि वेब व्यू का हमने इस्तमाल किया है ठीक है और सिंपल जो है यहाँ पे पोस्ट एक जैन्रेट किया हो मतलब फॉं को और उस फॉं में हमने एक यूरल पास किया है ठीक है यूरल जो है मारा API का URL है वह URL हमने पास कर दिया उसके बाद में जो जो वैल्यू हमको यहाँ पर भीजना है वह मैने यहाँ पर भीज दिया सांदार तो मैं और पार किलिक करता हूं और किलिक करता हूं के सिखने के लिए बहुत ही बहतरीन कोड है ठीक है आप अराम से इसको सीख सकते हैं तो मैं चला जाता हूं यहां पर चेकाउट पर क्लिक करता हूं और यहां पर scan and pay पर क्लिक करता हूं ठीक है अगर कुछ देख सकते हैं कि मेरा loading हो चुका है और इस इस में आप यहां से स्कैन करके भी payment कर सकते डारेट Yet यह पर नीचे पे वन रूपीज यूज यूजिंग आप तो यही वर्क नहीं करता यहां पर यहां फैली करना चाहते करने के बाद में आपको जो है यहां पर जैसे कर लेना है यहां पर करने के बाद में आपको login हो जाना है सिंपल login हो जाने के बाद में आपको सारा सेटिंग जो भी हो आपको इसके अंदर में मिल याएगा ठीक है जैसे कि यहाँ पर मैं दिखा दो हुआ यहाँ पर मैं लॉग इन हो जाता हूं आपको और यहाँ पर मैं दिखा देता हूं कि कैसे कैसे यहाँ पर सेटिंग करना है बहुत ही इजी है आपको सिंपल यहाँ पर यहाँ ऐसे कर लेना है उसके बाद में क्या जाएगा बहुत सारा ऐसा मतलब पेटीम का जो पेटीम फूर बिजनस है ना यह वाला यहां मतलब एक अकाउंट आपके पास होना चाहिए यह क्यूआर कोड जो है आपका होना चाहिए तभी यह वर्क करेगा ठीक है क्योंकि हम यहां पर पैमेंट एकसेप्ट करेंगे इस द तो आपका सारा process सारा कुछ आपको इस кोड के अंदर में मिल याएगा चाहे तो आप ilो कर सकते हैं बस सिंपल तरीका हाई कुछ नहीं है इसके अंदर में और मैं यह डायक्ट वाला जो हमारा यह डायक्ट मीनस यह एप वाला जो है एप का process जो हेंप मैंने क्लिक किया उसक इसमें मतलब अपना अकाउंट बनाएं उसके बाद में फ्री चार्ज बिजनेस का भी एक अप्लिकेशन है जो कि वहां पर आप डाउनलोड कर सकते हैं इसमें से एक आईडी आपको मिलेगा और यह आईडी यहां पर आप यूज करेंगे तो आपको मतलब सारा पैमेंट एकस से और यहां पर यहां पर रूपल रूरीपी और आपको साइब हो जा रहा है लेकिन मुझे दीख रहा है तो यहां पर देख सकते हैं कि में फिर इसे पैमेंट हो गया और Nah हो जाने के बाद में मैं चलता हूं कहांपर जो कि मेरा एप टाक्या वह जो हमारा एप है उस एप में यहां पर एक्सेप्ट हो चुका है लेकिन इस एप में यह क्या रहा है यहां पर देख सकते हैं कि और यहां पर सब कुछ लगा हुआ है इसके अंदर में और सब यहां और भी डाउनलोड करना पड़ेगा एन पीम में लिंक देंगे वहां से अप डाउनलोड कर सकते हैं इसको डाउनलोड कर सकते हैं बहुत एजी तरीका है बाकी सारा instruction इसमें देख देख कि आप इसको setup कर सकते हैं सब कुछ यही चीज मैंने वहाँ पे लगाया हूँ ठीक है यही सेम चीज ठीक है तो बहुत easy है बहुत असान है अगर आपको किसी तरह का problem हो रहा हो तो मैं contact करें और मैं इसका solve करने की website development payment gateway integration से related अक्सर मैं अपने वीडियो में लाता मतलब वीडियो में बनाता रहता हूँ पीएच पीएच पी में हम अक्सर ज्यादा जो हैं integrate करते हैं अपना payment gateway को तो और किसी को integrate करवाना तो मैं जरूर contact करें वीडियो की आई होप फिर मिलता हूँ नेक्स वीडियो में तब तक रिए थेंक्यू फर वाचिंग गाइस बाबाएए